हेलो नमस्कार everyone, my name is Khushboo Goyal and welcome to my channel Take Over Study. आज की वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जो कि है KVS exam. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो एग्जाम की टेंटेटिव डेट्स है क्या वो फाइनल है, और अगर फाइनल है तो हमें किस तरह से प्रिपरेशन करनी है, क्या-क्या पढ़े क्या-क्या छोड़े, क्योंकि जो दिन है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास 15 से 20 दिन है और इसी दिनों में हमें अपनी पूरी प्रिपरेशन करनी है, सभी सब्जेक्ट्स को लेकर चलना है, सारे टॉपिक्स को, पेडागॉजी को, सब कुछ हमें इसी में कवर करना है। तो अब, अब कंफ्यूजन क्रिएट हो रही है कि भाई हम क्या-क्या पढ़े, इतना सारा 15 दिन में होगा कैसे। तो ये सारे कंफ्यूजन के लिए ये वीडियो है, तो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपके काफ़ी सारे डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे और फिर आपको पढ़ने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि हम जो है क्या-क्या चीज़ें पढ़े बहुत अच्छे से, ताकि वो रिटेन भी रहे हमारे दिमाग में और लॉन्ग लास्टिंग रहे, जिससे हमारा एग्जाम भी बढ़िया जाए और क्या-क्या स्ट्रेटजीज को हमें अपनाना है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टेंटेटिव डेट्स की। अब टेंटेटिव डेट्स जो है हम सबने देख ली है, उसका सर्कुलर ऑफिशियल नोटिस हम सबने डाउनलोड भी कर लिया है। तो उसके अकॉर्डिंग जो एग्जाम है वो फरवरी में कंडक्ट होगा। पीजीटी हो, टीजीटी हो, वाइस प्रिंसिपल हो या फिर पीआरटी हो, सभी के एग्जाम हमारे फरवरी में है। अब उसके अकॉर्डिंग हम मान के चलते हैं हमारे पास लगभग लगभग 10 से 15 दिन है। अब इस 10 से 15 दिन में हमें प्रिपरेशन कैसे करनी है, क्या-क्या पढ़ना है। देखो सबसे पहले तो इन 15 दिन को हमें कम नहीं मानना है, हमें ये नहीं मानना है कि ओ my God इतने कम दिन है हम पढ़ लेंगे क्या, सारा सब कुछ हो जाएगा क्या, नहीं। देखो सबसे पहले एक प्रॉपर शेड्यूल बनाना है। आप शेड्यूल कॉपी पेन लेके मत बनाना, शेड्यूल को अपने दिमाग में मतलब पूरा एक तरीके से बना लो। और अब जो आपके पास टाइम है उसको आपको बहुत ज्यादा पढ़ना नहीं है, आपको मेन मेन चीजों को पढ़ना है। आ, मैं आपसे एक छोटा सा शेड्यूल शेयर कर देती हूँ जो मैं फॉलो करती हूँ, अगर वो आपको अच्छा लगता है तो आप वो फॉलो कर लें, अदरवाइज आप अपना अलग से शेड्यूल बना सकते हैं जिसके अकॉर्डिंग आप पढ़ेंगे। देखो सबसे पहले तो सभी सब्जेक्ट को एक दिन में आपको अब कवर करना पड़ेगा, क्योंकि डेज है 15 और 15 दिन में हमें सारे सब्जेक्ट डेली डेली पढ़ने पड़ेंगे। सबसे मेन तो ये है कि देखो जैसे आज मैं अभी शेड्यूल से पहले आपको चीज बता देती हूँ, जैसे आपने पढ़ लिया, आपने सारे टॉपिक्स पढ़ लिए, तो रात को सोने से पहले उसका एक घंटा रिवीजन का जरूर रखिए। जितने भी सब्जेक्ट जो जो पढ़ा है, चाहे आपने आधे घंटे पढ़ा हो, चाहे एक घंटे उस सब्जेक्ट को पढ़ा हो, वो सब कुछ जो जो आपने पढ़ा है उसको पांच पांच दस दस मिनट में एक बार समराइज कर ले अपने माइंड में सोने से पहले। देन अगेन नेक्स्ट डे जब मॉर्निंग में आप उठे तो उसको एक और बार रिवाइज कर ले एंड then आप नेक्स्ट डे की प्रिपरेशन शुरू करें। फॉर एग्जाम्पल आपने ये वीडियो आज देखी और आप कल से अपनी पढ़ाई को शुरू करें। पहली बात तो अभी आपने वीडियो देखी है तो आप अभी से अपना कुछ ना कुछ प्रिपरेशन कर ले और अपने नेक्स्ट डे से आपने क्या करना है, आपने मॉर्निंग में उठना है और अपने सारे सब्जेक्ट की लिस्ट देख लेनी है। फॉर एग्जाम्पल मैं पीआरटी को अगर बेस लेके चल लेती हूँ तो हमारे पास पेडागॉजी है 60 नंबर की, मैथ्स, हिंदी और हमारे पास इंग्लिश हो गई और ईवीएस हो गई, ये 80 मार्क्स का हो गया। और हमारा 10 10 मार्क्स का जो इंग्लिश और हिंदी अलग से है, वो कैब वगैरह और जो कॉम्प्रिहेंशन में है, और हमारी दस नंबर की जीके और पाँच नंबर का कंप्यूटर और पाँच नंबर का रीजनिंग। तो ये सभी सब्जेक्ट की एक लिस्ट बनाए। अब आप मॉर्निंग में उठे तो आप पहले पूरा सेट ले ले सब्जेक्ट कंसर्न का, वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जो आपको पसंद आ रहा है। आपने ले लिया for example math, Hindi, English और ईवीएस, ये चारों सब्जेक्ट आपको सुबह सुबह ही कर लेनी है। चाहे आप अब इसको तीन घंटे दें, चाहे आप इसको ढाई घंटे दें, जो जो अपनी आपकी कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग पढ़ ले। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर सुबह उठती हूँ तो मैं सबसे पहले क्या करती हूँ, अपना मैथ्स का एक चैप्टर पढ़ लेती हूँ पूरा। मतलब मान लो बीस टॉपिक है या पंद्रह टॉपिक है, जितने भी टॉपिक हमारे सिलेबस में है उसको एक एक करके टॉपिक पंद्रह दिन में आराम से वो एक एक टॉपिक अगर आप अगर पूरा करते हैं तो वो हो जाएंगे। अब मैंने वो पूरा पढ़ लिया फुल चैप्टर, मान लो एक घंटे में मैंने उसको कंप्लीट कर लिया। उसके बाद मैं ईवीएस को ले लूंगी, आधे घंटे मैंने ईवीएस को पढ़ा, उसको रिवाइज किया और मेन मेन थ्योरी देखी, आप उससे पढ़ लेंगे। उसके बाद एक एक घंटा, मतलब एक घंटे में आप अपना हिंदी पढ़ ले थोड़ा सा और इंग्लिश। हिंदी और इंग्लिश के टॉपिक बहुत ज़्यादा वास्ट नहीं है। पहले तो आप बेसिक चीज़ों को अपने माइंड में बिल्कुल क्लियर कर ले, जैसे संज्ञा है, विशेषण है, सर्वनाम है, ये सब आपको ऑलरेडी आता होगा, क्योंकि अगर आप टीचर बनने जा रहे हैं तो आपके बेसिक्स तो क्लियर होंगे, बस आपको उसको डीपली थोड़ा थोड़ा और पढ़ लेना है ताकि आपकी चीजें क्लियर हो जाए। साथ ही साथ अब आपने जब ये सारा पढ़ा उसके बाद आप इन्हीं के क्वेश्चंस कर ले। यूं ना सोचे कि पहले मैं सब पढ़ूंगा उसके बाद क्वेश्चन करूंगा, उसी दिन उसके क्वेश्चंस कंप्लीट कर ले। Then आप पेडागॉजिकल सब्जेक्ट उठा ले, उसमें आप, आप साइकोलॉजी पढ़ ले, एजुकेशन साइकोलॉजी पढ़ ले और एक दो घंटे में आप ये सब पढ़ ले। उसके बाद अपना रेस्ट करें जो भी आपको करना है। Then आप अपना जो है रीजनिंग करें, ज़्यादा नंबर की नहीं है but still main main topics आपको कर लेने हैं, उनको छोड़ना नहीं है। मीन्स जो भी मेन है, साइलॉगिज्म है आपका, वर्बल रीजनिंग है और एनालॉजी है, सिंप्लीफिकेशन वगैरह है, ये सब आपको उसमें कर लेना है। थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस डेली करेंगे, आधे आधे घंटे हो जाएंगे। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि अब आप बैठे अपने उसके नोट्स बनाए, अब नोट्स बनाने का टाइम तो है नहीं, सिर्फ आप उसको क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लें। Then जो है आप अपनी जीके, अब जीके क्या करना है, आप कोई भी यूट्यूब पे एक चैनल ढूंढ ले जिस पे सारी जीके आपको मिल जाए, या फिर अगर आपने खुद के सेल्फ नोट्स बनाए हैं तो उसी को रिवाइज कर ले। देखिए अगर आप सोचेंगे कि जीके बहुत वास्ट है और छोड़ दें तो ये तो कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। जॉब में सभी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, लाखों कैंडिडेट्स हैं, तो अब आप अगर आप जीके छोड़ रहे हैं तो आप ये मान के चले कि आप जॉब को छोड़ रहे हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको यूं नहीं बोल रही कि सब कुछ पढ़ सकते हैं हम पंद्रह दिनों में, बट जितना पढ़ सकते हैं उतना। मान लो फॉर एग्जांपल आपने डेली ट्वेंटी से थर्टी क्वेश्चंस जीके के पढ़े, then अगले दिन थर्टी, तो काफी सारे जो हो जाएंगे। शायद जो आपने पढ़ा है मेन उसी में से अगर आपका आ गया तो आपका लक है वो तो, बट आप प्रिपरेशन अपनी पूरी रखेंगे। Then आपका क्या बचता है लास्ट में, कंप्यूटर। कंप्यूटर बहुत ज़्यादा हेक्टिक वे में नहीं आएगा, बेसिक कंप्यूटर आपको पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने मेमोरी के टॉपिक पूरा पढ़ लेना है, इंटरनेट पढ़ लेना है, सबसे इंपॉर्टेंट।
आईटी पढ़ लेना है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वगैरह का सब कुछ पढ़ लेना है, ये सब चीज़ें आपने कवर कर लेनी है। और रोज़ डेली डेली अगर आप आधे आधे घंटे भी अपना कंप्यूटर को दे रहे हैं तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को पूरे दिन में शेड्यूल बना ले, मीन्स आप ये मान लो आप ज़्यादा से ज़्यादा आपको छः छः घंटे आप दे लो एक दिन में। अगर आपकी कैपेसिटी ज़्यादा है तो सात आठ दे देना, अदरवाइज अगर आप पाँच छः घंटे, ये मैं ये नहीं कह रही कि आपको पाँच छः घंटे ही पढ़ना है, बट अगर हम एक दिन में पाँच से छः घंटे निकालते हैं और सभी सब्जेक्ट्स को पढ़ लेते हैं तो हमारी प्रिपरेशन पंद्रह दिन में बहुत अच्छी हो जाएगी और मे बी हम जो वो कट ऑफ रहने वाली है या जो मेरिट बनेगी उस तक हम पहुंच पाए। और सबसे मेन तो ये है कि अपने माइंड को पॉजिटिव रखते हुए हमें प्रिपरेशन करनी है, ये नहीं सोचना कि मेरे से नहीं हो पाएगा या मैं नहीं कर पाऊंगा। किसी भी सक्सेस को पाने के लिए सबसे मेन की ही यही होती है कि आप अपने माइंड को सबसे पहले पॉजिटिव रखें। माइंड पॉजिटिव होगा जब भी तो हम कर पाएंगे। अगर हम पहले से ये सोचेंगे कि नहीं यार मुझसे नहीं हो पाएगा, पंद्रह दिन ही है, बहुत सारा है, सब कुछ नहीं हो पाएगा, शायद पेपर नहीं होगा, तो वो नहीं होगा। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि हाँ भाई पंद्रह दिन है, कम दिन नहीं है पंद्रह, पंद्रह बहुत ज़्यादा दिन होते हैं, तो आप जो है उस पंद्रह दिन को इतने अच्छे से यूटिलाइज करके पढ़ेंगे तो ये आपको बेनि-, बहुत बेनिफिट, बेनिफिशियल होगा और बहुत मदद करेगा कि आप जो है आसानी से उस चीज़ तक, उस चीज़ों को कवर कर लें। आई होप आपको ये सब चीज़ें पॉइंट्स आपके माइंड में क्लियर हो गए होंगे। अब आप अपने शेड्यूल के साथ अच्छे से तैयारी को शुरू कर देंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें और साथ ही में वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही में आप लोग जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें अगर आपको जीके के इंपॉर्टेंट डेज पढ़ने हैं कि आ, हर मंथ में कौन से कौन से इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, तो उसकी जो है एक प्लेलिस्ट बनी हुई है मेरे चैनल पे, आपको मिल जाएगी। वो शॉर्ट्स पीडीएफ है, आप वहां से उसको देख सकते हैं और अपने इंपॉर्टेंट डेज को वहां से लर्न कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। और अगर आपको किसी और टॉपिक से रिलेटेड भी वीडियो चाहिए, फॉर एग्जांपल हिंदी का कोई टॉपिक हो गया या फिर इंग्लिश का हो गया या फिर पेडागॉजिकल टॉपिक हो गया, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो प्रिपेयर कर दूंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करके इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।